नमस्कार हर हफते की तरह आनंद वर्दन सिंग मेरे साथ जुड़ रहे हैं थांक यू वरी मच आनंद आप टाइम देते हैं लेकिन हमारे दर्शक जो हैं वो आपका प्रोग्राम सुनते हैं और मेरे को डाइरेक्टली वाट्सेप पर बहुत मेसेजिस करते हैं तो साउथ में हैदरबाद में लोग वेट करते रहते हैं अब इस प्रोग्राम का तो आज मैं थोड़ा बात करूंगा एक अभी स्टेट्मेंट आया था कल कल शायद आया था ओपी राजबर साब का मैं आपको पहली स्लाइट दिखा रहा हूं उसमें वो स्टेट्मेंट है य यह कली स्टेट्मेंट आया है यह हिंदू में यह पूरा बड़ा आर्टिकल है राजबर जी यह कहते हैं कि कास्ट ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रही है उत्तरत देश में जो भी समाजवादी पार्टी को की तरफ जो वोट शिफ्ट हुआ है वो समाजवादी पार्टी की नीती की वज़े से नहीं है केवल कास्ट की वज़े से उनको ये वोट्स मिल गए हैं तो बात मैं आज इसी पर आप से करना चाहता हूं कि ये कितना true है या false है ये statement और actually क्या हुआ उत्तरप्रदेश में थोड़ा सा मैं आपको background डेटा दिखा देता हूं जो मैंने net से निकाला है ये कास्ट की गिंती ये आराम से मिलती नहीं है क्योंकि कोई census तो हमारे हैं हुआ नहीं है दोजार ग्यारा के बाद और कास्ट सेंसस तो यूपी में नहीं हुआ है तो ये तरह तरह की figures है ये news 18 का एक figure है जो मैं दिखा रहा हूं मेरे इसमें थोड़ी error भी है य ये कहते हैं जनरल कास्ट सुट्रक्रदेश में 25% है मुस्लिम 16% SCST 20% और OVC 39% और आनन्द ये विकी बीडिया के हिसाब से है कि OVC 39 जनरल कास्ट 21% है जब के news 18 25 बोल रहा था Muslims 19 और SCST 20 तो ये एक बड़ा ब्रॉट सा break up है यहां पर कास्ट का और इसी को जब हम breakdown करते हैं ये news 18 का ही देता है तो जनरल कास्ट में उन्होंने ब्रामिन, ठाकुर्स, वेस्शेर और अन्यस अभी अपर कास्ट लिये हैं OVC में यादव, मौर्या, कुर्मी, निशाद, द ये broad categorization किया गया है यहां पर अब region wise इन्होंने map दिया है कि West UP में concentration है Muslims का और जाटर्स का, Central UP में Brahmins है 13 प्रतिशत और East UP में ये other SCST ये others और कुर्मी 18 प्रतिशत हैं ये एक बड़ा broad level का categorization UP का इन्होंने यहां पर दिखाया है तो broadly ये distribution है और हम सब को पता है किस तरह से ये seats आई भी हैं वो map मैं आपको बाद में दिखाऊंगा चूंकि उस पर कुछ और चर्चा करेंगे तो सबसे पहले ये राजबर दी का statement और क्या cast based voting ही हुई है UP में आनन नहीं जो मैं समझा हूँ और जो राजबर साहब कहना चाह रहे हैं जो मेरी समझ है His statement says कि जो अगर candidate उस cast का था तो उस cast के लोगों ने अपने candidate के साथ चले गए हैं लेकिन जो जो जात के ठेकेदार थे जिसमें एक बड़े ठेकेदार राजबर साहब खुदी हैं उनके कहने से वोट नहीं दिया गया है मैं इस बात को भी थोड़ा नहीं मानता हूं मेरा पहला आर्गमेंट के है कि ओपी राजबर जी की जो अपनी होम सीट है जहां से उनके लड़के अनिल राजबर लड़ रहे थे और जहां पे उनको ब्रिजेश फाटक ने ले जाके सब बीजेपी के वरकर्स के सामने कान प सब्गन के ठक बेटा कि सब कर वाया तें सब प्म 아주 ही थे वहां पे राजबर की क्या हो गया वहां के आपका लड़का क्या राजबर से वहूँसरे क्या तो अनको तो 19 बसक्तियों धिंग इंदें तो अपनी केवल लगाते थे चाहे बड़ी हो चाहे छोटी हो तो उसी तरह से इन्हों ने वहीं से लिया है जिम्मेदारी नहीं ले रहा है ओम प्रकाश राजबर को क्यों मंत्री बनाए गया है आप आप राजबर के अपने को थे आप स्वगोशत सबसे बड़े ठेकेदार थे तो या तो आप पहिए कि अब यह ठेकेदारी प्रिथा खतम हो गई अब सब बराबर हैं जो जहां से जिसका जितना मिलेगा उसको को चारा हैं जो उसको एक एक जो इस्टेट्मेंट देना चारा हैं वो ये देना चारा हैं कि और उन्होंने जो चार कास ने कुर्मी, मौरया, कुष्वाहाँ और शाक के उनका ये कहना है कि B.J.P. ने इन इन लोगों को जादा टिकट नहीं दिए जो फैक्ट भी है जो फैक्ट भी है क्योंकि कुर्मी मैं एक वोटर का ना यादव जैसे जो बड़ा कॉंपोनेंट है वो यादव का है और यादव टेडिशनली समाजवादी पार्टी के साथ है उसमें कहीं कोई शको शुबा नहीं है कुछ यादव का परसंटेज बीजेपी में भी चला जात है लेकिन वो सपा का वोट बैक माना जाता है दूसरा जो बड़ा एक है वो है कुर्मी वोट बैंक की एहमियत इसलिए भी है कि जैसे अगर यादव आपके साथ आ रहे हैं तो जो यूपी की कास्ट पॉलिटिक्स है तो दो कास्ट वाले हो सकता आपको छोड़के भी चले जा लिए क्यों कि यादव इस प्ल ROS कास्ट बोलब साथ लेकर सबको साथ मिलाकर चलने वाली याट नहीं है के की थीक जो गुर्ल मी याध हैं वो जादा पढ़े लिखे हैं अच्छे संपन्न नहीं और जहगडालू जानए है और जहगडालू जात नहीं हैं बढ़र बजक उनसे लोगों का यह नहीं क्या मुझे जैसे दलित ज्यादव को वोट करना दलित नहीं नॉर्मल उसमें दलित वोट नहीं करते इस बार भी उत्तर प्रदेश में अगर इंडिया गडबंदन को वोट मिला है और मतलब समाजबादी पार्टी को वोट मिला है तो कर्ट सी इसरी बात जो मुझे ऐसा लगता है कि ये आप किसको कितना दे रहा हैं किसको कितना नहीं दे रहा हैं किसको कितने टिकेट्स दे रहा हैं उस पे अखलेश यादव ने ठीक से काम किया था अखलेश यादव के ऊपर हर दम यह रहता था कि वह बहुत जादा यादव को दिये गए मतलब अखले शादव के पास 63 सीतें थी 17 सीतें कॉंग्रेस लड़ लाई थी उस 63 में पांच दिये गए और वो पांच भी उनके अपने इमीजेट घर वाले थे मतलब इनके तीन भाई एक पत्नी और एक खुद तो उन्होंगे अपने परवार की मार किसी यादव को नहीं गिया लेकिन यह भी एक उल्फ्रकास एकूंपर्राजबर को समझना होगा कि जब उन्होंने किसी और यादव को नहीं भी दिया लेकिन वो यादव के सारे वो अपने साथ लेने में ले आने में सफल रहे जैसे उन पर गार टाजमेर्टी का कहना ना कि जा जहां वो अरे तो आप क्या जहां जहां ते वो क्यों नहीं मिला एक नन ही दूसरा जो एक मायवती जी ने इस बार कोशिश की थी उत्तफलिदेश में मेरे पास तुरंत याद नहीं मुझे उन्होंने 20 से जादा उन्होंने करी 25 30 मुख्यून जा पहल है उन्होंने काफी मुस्लिम कैनिडेट उता रहे थे और इस उमीद में उता रहे थे कि वो मुस्लिम कैनिडेट जो है जो अब लगता है वो इंडिया गट बंदन के प्रॉस्पेक्स को डामेज करेगा कि उसके पास वोट चले जाएंगे कुछ जगा किया भी कुछ जगा उनको वोट भी मिले लेकिन जो बाई अनलार्ज में अभी भी यह मानना हूं अमा इन्हो प्रेश आदम ने केवल चार मुस्लमानों को वोट दे अगर आप असी में चार है तो मोटे तौर पे वो पांच परसंट आ रहा है अगर 20 परसंट जिसकी आबादी हो या 19 परसंट आबादी हो उसको आप 5 परसंट पर कर रहा है लेकिन उन्होंने फिर भी वोट दिया तो मेरा कहना यह है कि यह थोड़ा ओम्टकाश राजबर हो चाहे मोधी जी हो समझना यह पड़ेगा कि यह जाता आप तो ठीक है आप आप वहां पे क्या हो गया भई आपको आयोध्या में उत्तर प्रदेश में पिछली बार बीजेपी के 15 शुलकास के एमपीज थे इस बार आठ रह गए तो दलित आपके हहां से भाग गया और दलित भाग के मायवती अवढ़ेश के पास नहीं किया वाग के इंडिया के बंदन चला गया जो उसका पुराना घर है अब जो असली मुश्किल है और जो चैलेंज है बीजेपी का और पी चैलेंज है कि आने वाले चनौव में जो अभी कि उनन गोर ये वह तास वाय कि आ नहीं रहा है कि यह हैं कि नहीं रखते हैं मेरे हिसाब से और वो अगर रखने में काम्याब हो जाते हैं तो मैं यह मानूंगा कि शिफ्ट इस पका लेकिन जात के अलावा मुझे ऐसा लगता है इशूस भी इंपॉर्टन ज्यादा थे बिट्वीन जात जात इसको नो एन इस डिनाई पर मेरे हिस आप से बेरोजगारी महंगाई इसने जात नहीं देखता है यह यह सबके लिए बराबर थी तो शायद बीजेपी उसको पढ़ नहीं पाई और बीजेपी का ओवर इंफिसिस ऑन जात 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 मुसंजा निशाद उस जात के तो उनको लिया हो और उन प्रगाश को ठीक है और ठीक से टिकेट बाट इसमें कहीं कोई दो रहा है नहीं अजय जी आनन लगे में जब अब बात कर रहे हैं तो मायवती के ऊपर थोड़ा सा डेटेल में अगर आप बताएंगे पहली चीज़ तो उनका बहुत बुरा डेविकल रहा है इस बार आल्मोस वाइप अब बढ़े मेजर रोल वनस अगें आनन फर्स्ट इस नो मुझे ऐसा लगता है कि एक दो चीज़े आजी पेपर में ख़बर आई मायवती जी कहां है वी डिसकाउंट सेल लग गई है आप आप हैदाबाद में मुझे नहीं मालम लखनों में कई जगह परमनेंट साल दर सा वो डिसकाउंट सेल लगी रहती है क्या है वो डिसकाउंट सेल ही लगी रहती है बड़े ब्रैंड की बड़े ब्रैंड की बारों महीने एक डिसकाउंट सेल चलती है वो मामला अब बीएसपी में शुरू हो गया है बीएसपी ने अपनी क्योंकि देखिए एक चीज़ ध्य प्रास में नहीं जानता हूं जो जानता है उसको पता है और यह भी फैक्ट है कि वहां पर यह कहा जाता है कि मैं आपको इतने वोट दे रहा हूं दे रही हूं दे रहा हूं और इसलिए इस वोट की कीमत क्या है अगर आप दस लाग बीस लाग पचास लाग एक करोड़ दो कर करोन खर्च करते तो आप तो अभी जैसा मेरी जानकारी है एक तो अधिकरत जानकारी एक तो मार्केट की जानकारी है जैसे एक लिस्टेट शेर होते हैं एक अलिस्टेट शेर होते हैं तो मामला डिसकाउंट पे है और हेवी डिसकाउंट मतलब जो शायद करोन का मामला था भे 25 लाक्ट के बहुत आसानी से हो जा रहा ही। वह मामला डिस्काउंट है और वह एक दूसरा डिस्काउंट यह है कि वह जो 200 रुपए की उनकी मेंबरी थी वह मेंबर शिप के मेंबर से 200 रुपए लेती थी उस पर डिसकाउंट से लब पचास रुपए की हो गई है वह ओफिशल ही डिसकाउंट है तो मेरे ख्याल में वह स्ट्रैप में आ गई है जहां पे अब उनकी मतलब 100% उस पे तो कोई खरीदेगा ही नहीं और डिसकाउंट जैसे सेल लगी रहती है वैसे सेल लगी है कभी कभी आपको ज़रूत होती है पानी यहां जा रहा है पानी के लिए दो दिन के लिए जूता चाहिए चाहिए तो आप जूता होता खरीद लेते हैं कि दो-तीन दिन का है चलो सेल से ले लो यह जानते हुए कि बहुत अच्छा जूता नहीं है तो जो ठेकेदार इस तरह के जो जिन्नों ने कुछ पैसा कमाया है जिनको समाज में थोड़ा रिक्रिशन चाहिए थोड़ा पतलब आप ठेकेदार हैं तो उन लोगों के लिए एक दुकार खुल करके गुमेंगे और अपना मामला चलता रहेगा तो एंड मायवती जी की स्टोरीज का तो अब दी इंड है इसमें कहीं कोई अगर किसी को लगता है कि नहीं नहीं है उनकी फित्रत नहीं है उनकी फित्रत नहीं है दिर आर पीपल जो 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 जोनाने डिवाइब किया है मतलब ग्रेट एक्जाम्पल इन यूर आपकी जो पुराना राज्य था आजप्रदेश वाट अगर वो लड़े थे तो आज वापस आए भी मायावती जी को तो आज तक मैंने पिछले 25-30-40 साल से मैं भी देख रहा हूं उनका मैंने मायावती जी को कभी लड़ते हुए नहीं देखा है उनका एक अपना स्टाइल है कि इसको टिकट दे दो फिर इसको निशासित कर दो फिर इसको वो कर दो इसको सस्पेंट कर दो इसको बार नकाल दो और वो इस उम्र में कोई बदलने वाला नहीं होता है जो जैसा है वैसा है और मायावती जी को कुछ लोग जाकर समझाते रहते हैं कि आप ही प्राइम मिनस्टर होंगी एक दिन इस देश की एक तब का यह समझाता है कि अगर आप के साथ हम लोग खट गए ना तो आप 100% जेल चली जाएंगी क्योंक हैं लेकिन सपना भी देखती हैं तो दोनों चीज़ें में मायावती सागा इस ओवर आजए जी आनल मैं आपको अब एक और स्लाइड दिखाऊंगा और प्रश्न थोड़ा अब डिफरेंट है कि साथ फेज़ें में यूपी में चुनाव हुआ था और राइट हैं पर आप कहां कहां कौन सी पार्टी जीटी थी लाल रंग सपा का है और मेरे इसाब से ये मल्टी फेज इलेक्शन बीजेपी के लिए ये नुक्सान दे रहा है क्योंकि मैंने सिमिलर आनलिसिस किये वेस्ट पंगॉल की भी वहां पे भी ये मल्टीपल फेज और एक एक महीना जो इल बीजेपी को एक भी सीट नहीं दिख रही है इस पहले फेज मैंने शाहिद मिली है एक मिली है इस और फिर बहुत क्लियर है यहां फेजिस में जो इलेक्शन हुआ है और रिजल्स आए है वो बड़ा साफ देख रहा है रिजल्स के ऊपर तो आनल आपका क्या उपीनियन है यह मल्टी फेज इलेक्शन जो हुए थे वो कितना दुखसान रहा बीजेपी का या फाइदा रहा आपका कॉमेंट जाहूंगा आनल मैं आजय देखिया ऐसा है कि बीजेपी ने अपने उपके पास एक वाट्स एक खराब हो है मैं उसको पूरा नहीं बोलूँगा जिसना सयाना कववा के बारे में कुछ कहा जाता है सयाना कववा इंटेलिजेंट क्रो एन टाइम से कहा जाता है कि वो कुछ ऐसा मल खाता है यह का जाता है सयाना कववा जो मल खाता है यह बात मैं इसलिए क्या रहा हूं कि बीजेपी अपने हिसाब से तो वो जो जो बीजेपी को आता है फिर वही बात है जो जिसको आता है बीजेपी ने अपने हिसाब से क्या क्या किया लीडर्स को जेल में डाला तो पहला काम तो धर्म कर्म की बात करने लगते हैं, गम उसे एक घंटा, यार ये तो अपने को अपनी भी गद के हो नहीं, लेकिन बाहर आते ही फिर वही बाकी दुनियादारी में लिप्त हो जाते हैं, उसी तरह से जब अगर अरविन केजरिवाल गिर्फतार होते हैं, इमन सोरेन गिर्फता अगरेंगे, जितनी तरह से बांध सकते तो उस सब को बांधने का काम उनने कर दिया था, आपस में जगले लगाने के काफी काम किये, चारसो पार, चारसो पार कर दिया, मोधी जी की आदम का वो होने लगी, सारे होर्डिंग्स का पहले ही उन्होंने ठेका ले लिया, किसी दूसरे के पास एक भी होडिंग ही नहीं थी, ये सब करने के पास उनको लगा कि हम बहुत अच्छा करेंगे, और मोधी जी को साथ फेस चाहिए, क्योंकि मोधी जी पर घूम घूम के, अकेला वो है, मतलब वो बिलकुल रामचन जी की तरह, अकेले युद्धिस्तन मुना ह सब को मार काट करके दोनों आज से तलवार चलाएंगे और वो ठीक कर रहेंगे, हुआ इसका उल्टा, मोधी जी खुदी, मोधी जी जब शुरू किये, तो वो शुरू किये थे बंगल सूत्र से, और बाद में आते आते बस मोधी जी ने, हो सकता है प्राइवेटली गाली, गाली देने से कम तो काम नहीं किया, मुझरा कर रहे हैं, वो भेंस खोल ले जाएंगे, मोधी जी कितना ठक गए थे, ये उनके वक्तवियों से होता है, दूसरा जो मुझे लगता है, जो टर्निंग पॉइंट रहा, एक बड़ा टर्निंग पॉइंट, वो बड़ा टर्निं गेंगे, दूसरे या तीसरे फेस के बाद पहला निर्ना हुआ अखलेश यादवकर, कि मैं भी चुनाओ लगोगा, उसने जैसे रॉकेट को एक एक्स्टा एनरजी नहीं मिलती, उसने उस इंडिया कर बंदन को एक एक्स्टा एनरजी दी, और फिर आया, अब ये था कि रा सब्सक्राइबरेली से एलेक्शन लड़ लिए, नो, आई टेक इट अस टरनिंग पॉइंट, वो जो अगर आप, और वो पांचवाँ, छेटा, साथवाँ फेस की, देखे, पहले फेस में, मैं इसलिए उसको कह दो, पहले फेस में आठ सीटे थी, उस आठ सीटों में, साथ सब्सक्राइब, बाकी जगा, तो वहाँ पे, मुस्लिम मोटर्स वार अलड़ी विट इंडिया गट बंदर, तो वहाँ पे ये मुश्किल लड़ाई लड़ने जा रहे थे, लेकिन विट सेकंड थर्ड फोर्ट, जो लास्ट के फेस हुए, अगर आप उस समय देखते तो ग जेपी क्लियर है, मोधी जी की सीट को छोड़के, और मोधी जी की सीट भी फसी थी है, मतलब कहां पांक लाग से जीते थे, कहां डेल लाग से इंके अंदर आ गए तो मोधी जी भी फस गए थे, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो लंबा एलेक्शन हुआ, उस पे मोधी जी त उठा रहा था, लोगों की बातें कर रहा था, तो वो कंट्रास्ट भी होता गया, और मुझे ऐसा लगता है कि मोधी जी अभी भी ये एक्सेप्ट नहीं कियें कि वो हार गया है, वो उनकी खिसियाद और मेरे क्याल में अगर जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लेते हैं, राह वो बनाने की कोशिश की थी, मोधी जी तो, अगर आपको याद हो, ये सब हसी की बात है, अगर आप इस, आप, यूर फादर इस, हो और इस देर, अच्छा, आपके पिता जी ने कभी आपको एकात थपड़ अपड लगाया था कि नहीं लगाया था, हाँ, कभी कभी तो आपके पिता जी जिन्दा हो और उनके सामने आप जाके देखिए, आज से मुझे लग रहा है, कि मैं नोन बायोजिकल हूँ, तो आपके पिता जी आपको कितना बायोजिकल बनाएंगे, ये जरा सोच लीजे, तो मुझे कभी-कभी ये भी, मतलब, I feel sorry, and I feel, I have sympathies, कि अगर आदमी क्या पिता नहों, तो आदमी इस तरह की बातें करता है, उल जलूल, जिसको कोई टोगने ही वाला नहीं है, मतलब, we are fortunate enough, आजाए, कि अगर हम कोई बेकुफी की बात करते हैं, तो कम दो कम फोन उठा के तुम ही कहा देता हो, क्या या पागल हो गया, या मैं तुम से कहा देता हूं, ये we are fortunate, लेकिन वहाँ पे एक आदमी है, जो ओल जलूल, बिना सिर पैर की बातें बोल रहा है, तो वो जो लंबा election हुआ, उसमें मोदी जी का ये भी साफ हो गया, कि मोदी जी has nothing to offer, he has only these things to offer, non-biological, और क्या क्या चीज़े कर रहे थे, मुझरा और क्या क्या करने लगे थे, तो वो मोदी जी के असलियत भी सामने आ गई, मेरे ख्याल में, अजे, जी, I think के मोदी जी का अब UP से तो अब ये खतम हो गया है, वो दुबारा से बनारस तो नहीं आएंगे अब लड़ने, अगर वो अगला election, तो thank you so much आनन for joining, interesting, मैं एजे, मैं एक सुध्या से लड़ने का, और जैसा अवदेश करसाद जी ने अपनी लोकस्वा की स्पीश में भी बताया और वैसे भी कहा, वहाँ दो बार सर्वे कराए गए, और दोनों बार ये हुआ कि यहा हाँ आप हार जाएंगे, मोदी जी को था कि राम लला, तरह तरह की कपड़े, यहां की पगड़ी, यहां का माला, यहां का वो करके मैं मतलब चलूँगा तो फिर भगवान राम की जगह एक छोटा मंदिर, मैं भी छोटा नहीं, छोटा क्यों बनवाएंगे, उनसे बड़ा मंदिर मोदी जी का भी बन जाएगा, लेकिर वहाँ की सर्वे ने कहा कि नहीं आप हार जाएंगे, यह देश्ट जाद जी का बार बार कहना है, और लोग तंत्र में ऑपोजिशन का भी एक रोल है, वो जितनी जल्दी उनको समझ में आ जाएगा, वो देश के लिए अच्छा होगा, यह सज़एंगे, एक तो शायद वो बनारस से नहीं लड़ेंगे, द अब खतम हो जाएंगे, तो थैंक यू सो मच आनल्द पर जॉइनिग, फिर में रहेंगे अच्छे आफसे, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, आजये.